नमस्त भारत बंबू ग्रोवर मैं आपका स्वागत है मैं चिराग पटेल बंबू फार्मर और आज आपको टूलडा में हिं टीशू कल्चर बेज़ वी टूलडा आता है और टीशू कल्चर बेज टूलडा के अंदर में भी दो वेराइटी रहती है जिस मेंसे हिली टूलडा जो है वो यहां पर लगाया हुआ है जब फार्मर ने मांगा होगा टूलडा यह तो सेंपल के तोर पे जो टूलडा लगाया होगा तब वो स्ट्रेट टूलडा के हिसाब से साथ सोच रहे होंगे लेकिन आज जब हम यहां पर फार्म विजिट के लिए आये हुए है और हमने करें लगाया है अंदर से 20% होलो और 80% जो है वो सकीन इसकी जो अंदर की मोटाई है वो थिकनेस वाली है जो है फार्मिंग करो तो थोड़ा बहुत उसके अंदर में देख लिया करिएगजा और जब ये plantation हुआ होगा तब इसके जो छोटे छोटे प्लांट होंगे वो छोटे प्लांट के अंदर में भी जैसे ये पत्तिया आती है बड़ा होने के बाद अलग छोड़ रहे था लेकिन जैसे ये छोटा अपन गिंती करें तो इस तर टाइप की जो पत्तिया आती है यहा पर बाल जो है छोटे छोटे वो बाल होने चाहिए अगर वो बाल है हर पत्तियों के बीच में तो उसका मतलब स्ट्रेट टुलडा रहता है स्ट्रेट टुलडा की वो खासियत है और हिली टुलडा के अंदर में वो आता नहीं है बेसिकली उगा तो बहुत बढ़िया है हाइड भी 20 feet by 20 feet के आसपस में लिवी है पोल की संख्या भी इसके अंदर में बढ़िया है लेकिन इसके अंदर में सिर्फ एक ही चीज है और वो है ये side branch जो है वो side branch निकलता है और छोटा नहीं थिकनेस के अंदर में side branch बड़ा भी इसमें निकलता है सिर्फ टूलडा के अंदर में ये फरक जो है ये मोटा फरक उसके अंदर में आता है बाकी बास कोई भी हो कोई भी प्रजातिका हो हर एक बास बायो मास के लिए तो काम में उप्योग में आता ही है लेकिन हम जो सोच के चलते हैं कि कौन सा बास हमने लगाया है और फिर बाद में बास कोई दूसरा आए तो अपने को ऐसा ना लगे कि हमने इसकी पहले से जानकरी लेनी चाहिए थी और वो हमने जानकरी नहीं ली तो आप भी हमारे साथ में बांबू रिलेटेड फार्मिंग कर सकते हैं हमारे पास में भी एक चोटा नर्शरी है और हम लोग भी एथिन्टी के साथ कुछ-कुछ पोधे बनाते हैं आप भी ओल अवर इंडिया में कहीं से भी पोधा चाहिए तो एक बार विजिट करने के लिए आ सकते है या तो आपके नीड की चीज हमें बता सकते है तो हम नो से दस मेने के अंदर में वो पोधा तयार करके आपको दे सकते है सीड बेज और राइजों बेज काम हम करते है साथ में कहीं प्लांटे से हैं परसके सीट साथ साल, पचास साल या आसी साल से नहीं आये हैं, तो उसका हम प्रोपोगेशन से भी काम करते हैं, तो आपको वो भी बोदे हम दे सकते हैं, लेकिन ये सारी चीज एड़वांस पे चलती है, आपको थोड़ा एड़वांस देलना पड़ेगा, दस हेकड में लग पर दूसरे पोधे भी लगे हुए है जैसे बलकुव वेराइटी लगा हुआ है और दूसरे तीन चर किसम भी लगी हुई है तो हम बास जो लगाते हैं वो बैजिकली लगाते हैं खासतर पर 30-35 साल या 38 साल चल सके उसके लिए लेकिन जब हम टीश्य कल्चर लगाते हैं तो ह हम लोगों को जो 40 साल चलाना है 30 साल चलाना है वह हम 30-40 साल चला नहीं पाते हैं एक आप देख सकते हैं स्ट्रेस आने के करन जिसे उपर देख रहे हैं आप पतिया जो है वो सुख जाती है आगे चल नहीं पाती है पतियों का रूप जो है वो उसका खोल ले लेता है तो इस तरीके से कभी भी लगाई ये कोई भी वेराइटी तो उस वेराइटी के हिसाब से थोड़ा बहुत पर ताल भी कर लीजिए आसपास में दूसरे फार्मरों का लगा हुआ है दो साल तिन साल चार सल पूरा ना तो उसको भी देख लीजिए देखने के बार में आपको लगता है का ठीक है हमारे लिए ये आवस्यक है तो आप लगाईए अधरवाइस सीड़ बेस के पोदे हुआ है हुआ है